Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। मेरे घर दिवाली पर पान के पत्ते बहुत आ गए थे तो मैंने सोचा कि मैं क्या करूँ। मैं सोची कि आपको आइसक्रीम ही बना के सिखा दूँ, इसीलिए मैं आपको आज आइसक्रीम बता रही हूँ, पान के पत्ते के आइसक्रीम। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं नई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए देखिए ये कैसे बनेगा। सबसे पहले मैं पैन में वन लीटर दूध ली हूँ। ये एक लीटर दूध है, फुल क्रीम दूध है। इसे मैं गरम कर रही हूँ। दूध गर्म होते होते में ही मैं इसमें Cornflour पाउडर एक चम्मच डाल दूँगी ताकि दूध जल्दी गाढ़ा हो जाए। इसे अच्छे तरह से मैं मिक्स करूँगी। इसे दूध में लगातार चलाते हुए डालना है, नहीं तो लम्स पड़ जाएगा। मैं लगातार चला रही हूँ ताकि ये नीचे से ना चिपके। अब मैं इसमें मलाई डाल रही हूँ। मैं चार पाँच चम्मच मलाई डाल रही हूँ। घर का ही मलाई है ये दूध का। इससे काफ़ी क्रीमी टेक्सचर आ जाता है। अब मैं इसे लगातार चला रही हूँ। दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अगर आपके पास Cornflour पाउडर ना हो तो आप इसमें कस्टर्ड पाउडर भी डाल सकते हैं, अरारोट भी डाल सकते हैं, दूध या पानी में घोलकर। अब मैं इसमें आधा कप चीनी डाल रही हूँ।
इसे मैं लगातार चला रही हूँ। आपको भी ऐसा ही करना है, इसे लगातार चलाते रहना है। ये चिपकना नहीं चाहिए नीचे से, नहीं टेस्ट ख़राब हो जाएगा। देखिए अब गाढ़ा हो रहा है, ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब मैं गैस बंद कर दी हूँ। अब इसे ठंडा होने दूँगी और आगे का प्रोसेस मैं करूँगी। तब तक मैं पान को काट लूँगी। मैं छः सात पत्ता ली हूँ पान का, उसे अच्छी तरह से मैं धो ली हूँ। अब मैं इसकी डंठल निकाल दूँगी। इसे कैंची की मदद से मैं काट के निकाल रही हूँ। इस तरह से निकालना है। देखिए सारे पत्तों के मैं डंठल निकाल लूँगी। ये थोड़ा सा काला लग रहा है, मैं इसे भी काट के निकाल दे रही हूँ। अब मैं दूसरे पत्ते का भी डंठल निकाल के दिखा रही हूँ आपको कैसे निकालना है इसे। कैंची से ये बहुत आसानी से निकल जाता है। आप भी ऐसा करें। मैं सारे पत्ते को एक साथ ले ली हूँ मोड़ करके। अब मैं छोटे-छोटे काट लूँगी इसे। ये देखिए मैं काट रही हूँ कैंची से। ये छोटे-छोटे पीसेस में मैं काट दी हूँ। पूरा मेरा कट चुका है पान का पत्ता। ये मैं गुलकंद ली हूँ two tablespoon, one teaspoon मैं सौंफ ली हूँ, पाँच इलायची ली हूँ, छोटी वाली इलायची है ये। सबका पेस्ट बना लूँगी। इलायची का बीज निकाल लीजिए। और मैं गुलकंद डाल दी हूँ। दूध डाल के मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। देखिए पेस्ट बन चुका है। ये थोड़ा हल्का कलर लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा और कलर डाल दे रही हूँ। पानी में घोल करके मैं डाली हूँ, दो तीन बूंद कलर मैं डाली हूँ।
इसे गाढ़े दूध में मैं मिला दूँगी। इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। बहुत अच्छा कलर आ रहा है ये। मेरा मिक्सचर अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मैं एक बर्तन में डाल के इसे जमा दूँगी। ये मेरे पास ट्रे है, मैं उसमें डाली हूँ। मैं उसे एल्युमिनियम फॉयल में फोल्ड कर दे रही हूँ, ढक दे रही हूँ मैं इसे एल्युमिनियम फॉयल से, ताकि बर्फ़ ना जमे। अब मैं इसे फ्रीजर में रख दे रही हूँ। दस बारह घंटा के लिए मैं रखी हूँ। ये मैं ग्लास में भी की हूँ। ये देखिए मैं स्टिक डाल दी थी, जब आधा जम गया था तो मैं इसमें स्टिक डाल दी थी ग्लास वाले मिक्सचर में। अब मेरा आइसक्रीम बन के तैयार हो गया है। दस बारह घंटे हो गए हैं। मैं इसके ऊपर टूटी फ्रूटी डाली हूँ। देखिए काफ़ी अच्छा बनकर तैयार हुआ है मेरा आइसक्रीम। ये काफ़ी बढ़िया दिख रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। आप इस तरह से बनाकर खाएंगे तो आपको बहुत फ्रेश फील होगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। खाना खाने के बाद आप इस तरह से बनाएंगे तो खाएंगे, लगेगा कि पानी खा रहे हैं। आप ज़रूर बनाएं, थोड़ा सा ट्रिक्स का फॉलो करें। Thank you, see you in next video.